इंडियन गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर एक पॉइंट चार ट्रिलियन डॉलर स्पेंड करने की सोच रही है दो हज़ार तेईस तक, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर आते हैं, जैसे हाईवे हो गया, रेलवे हो गया, ब्रिजेस बिल्डिंग्स हो गए, डैम्स हो गया, एयरपोर्ट हो गया और भी डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर। और इन सभी सेक्टर में इन सारे इंफ्रास्ट्रक्चर को कंप्लीट करने के लिए ह्यूज डिमांड में गवर्नमेंट को इंजीनियर्स भी चाहिए। वो काम प्राइवेट सेक्टर के द्वारा भी होगा, गवर्नमेंट सेक्टर के द्वारा भी होगा। तो इंडियन गवर्नमेंट को इस इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करवाने में सबसे ज्यादा जिनका हेल्प चाहिए वो है सिविल इंजीनियर्स। तो इसमें कोई कमी नहीं आने वाली है, कमी है तो हमारे स्किल में है, और साइट इंजीनियरिंग स्किल में कमी बहुत ज्यादा देखने को मिलती है क्योंकि हम लोग चीजों को सीखते नहीं है। हम लोग का जो कोर्स डिटेल्स है, हमारा जो बीटेक या डिप्लोमा जो भी करते हैं उस एकेडमिक में हम लोग वो चीज हमारा कवर नहीं करते हैं जो हम लोग साइट पे जाके काम करने वाले हैं। तो साइट इंजीनियरिंग का कोर्स आप लोग के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है। साइट पे जो काम करना है वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है आप लोग के लिए। अगर ये सारे चीज आते हैं तो जॉब की कमी नहीं होने वाली। तो किसी भी स्किल को अपने अंदर लाने के लिए सबसे पहले हमें चीज जो समझना है वो है कि एक सिविल इंजीनियर को आना क्या चाहिए, उनका रोल क्या होता है। देखो, एज अ साइट इंजीनियर जो रोल होता है सबसे पहले, वो सबसे पहले है आपका वेस्टेज को कंट्रोल करना, क्वालिटी को कंट्रोल करना, क्वालिटी को सबसे मेन प्रायोरिटी रखना। वो बोला जाता है ना कि safety first, quality must and quantity just. इस चीज को आपको एकदम गांठ बांध के रख लेना है अगर आप एक साइट इंजीनियर हो तो। तो आपको bbs हो गया जिसमें आप स्टील के वेस्टेज को कंट्रोल करते हो, साथ में उसके बाद क्यूएस हो गया, क्वांटिटी सर्वे निकालना किसी भी प्रोजेक्ट का, या अगर आप काम करवाते हो तो आप सारा मटेरियल तो एक बार में नहीं मंगाओगे ना, आपको उसका रिक्वायरमेंट देना पड़ेगा। तो आपको सबसे पहले क्वांटिटी निकालनी पड़ेगी, तब जाकर आप मटेरियल निकाल पाओगे कि उसके अंश में कितना मटेरियल आपका लगने वाला है। उसके बाद क्वालिटी इंजीनियरिंग हो गई। अगर कोई काम कराते हो उसमें अगर क्वालिटी ही ना रहे तो आप किस बात के इंजीनियर हो। इसलिए इंजीनियर का बहुत बड़ा रोल होता है क्वालिटी को चेक करना, ताकि वो हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट दे उस काम में। billing इंजीनियरिंग, जो काम करवा रहे हो आप उसका आपको बिल करना होगा, तभी तो कॉन्ट्रैक्टर क्लेम कर पाएगा बिल को और पैसा ले पाएगा क्लाइंट से। तो billing का भी नॉलेज आपको होना चाहिए। काम करने के बाद उसका मेजरमेंट करना as per I S norms twelve hundred जो मेजरमेंट का है हम लोग का बिल्डिंग का, उसका पूरा नॉर्म्स आपको पता होना चाहिए। procurement हो गया, planning इंजीनियरिंग हो गया। हम लोग कोई भी काम को, कोई भी प्रोजेक्ट जब चालू करते हैं तो सबसे पहला स्टेज आता है आपका planning. बिना planning के कोई भी काम नहीं होता। किसी प्रोजेक्ट को हमें एक स्टिपुलेटेड टाइम में खत्म करना है, जैसे दो साल के लिए, तो उसके लिए planning करनी होगी कि कौन सा पार्ट कितने समय में खत्म करना है, कौन से मटेरियल को बढ़ाना है, घटाना है, रिसोर्स को, इसके लिए सब सॉफ्टवेयर वगैरह है, ठीक है, उन सब का यूज करके हम लोग क्या करते हैं कि planning करते हैं। और फिर है आपका प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, ठीक है, सब चीज तो ठीक है, लेकिन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी एक बहुत बड़ा पार्ट होता है जो कि अपने एक्सपीरियंस को यूज करके उस प्रोजेक्ट को एकदम टाइम पे देने के लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार रहता है। तो इन सब का एक मैं समरी करूं तो ये सब आता है आपका साइट इंजीनियरिंग में। और स्किल अप एकेडमी एक ऐसा एकेडमी है जो आप लोग के लिए लाया है साइट इंजीनियरिंग कोर्स, जिसमें ये सारे पार्ट कवर किए जाएंगे। और एक खास बात, जैसे आप इस कोर्स को कंप्लीट करते हो आपको यहाँ पे I S O certified certificate मिलने वाला है। आप यहाँ पे सैंपल देख सकते हो। ये सैंपल सर्टिफिकेट आपको जब ये आपसे कोर्स आप पूरा कंप्लीट कर लोगे तब आपको ये मिलेगा। ये I S O certified है और ऑल ओवर इंडिया में वैलिड है। और इसको कोई भी कंपनी अगर चेक करना चाहे कि ये जेन्युइन है कि नहीं, वैलिड है कि नहीं, वो भी वो ऑनलाइन पोर्टल पे जाकर चेक कर सकती है। अब मैं आपको कंटेंट बताता हूं कि आपका इस साइट इंजीनियरिंग कोर्स में क्या क्या चीज कवर करने वाले हैं। इसमें सबसे पहले है आपका ड्राइंग रीडिंग, ठीक है। ड्राइंग रीडिंग सिविल इंजीनियर के लिए उसके जहन जहन में होना चाहिए। छोटा से छोटा चीज, बड़ा से बड़ा चीज ड्राइंग पे ही डिपेंड करता है। साइट पे जाओगे बिना ड्राइंग के आप काम नहीं करा पाओगे। सिविल इंजीनियरिंग का जो लैंग्वेज होता है वही होता है ड्राइंग का लैंग्वेज। अगर मैं बात बोलूं, आप यहाँ पे इंडिया में काम करते हो, आप फ्रांस चले जाओ, यू एस चले जाओ, आपको अगर लैंग्वेज पता नहीं है, लेकिन आपको किस चीज का लैंग्वेज पता है, आपको ड्राइंग का लैंग्वेज पता है। उनके ड्राइंग को देख के आप समझ पाओगे कि हाँ क्या करवाना है क्या नहीं करवाना है। वो कुछ नहीं भी बोलेगा तो आप ड्राइंग के लैंग्वेज को आप समझोगे। तो सिविल इंजीनियरिंग में जो लैंग्वेज जो बोलती है वो है ड्राइंग की लैंग्वेज। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको समझ में आना चाहिए। इसके बाद है क्वांटिटी सर्वे, क्योंकि इसके बिना आप बजटिंग नहीं कर पाओगे। क्वांटिटी निकालोगे तो ही आपको पता चलेगा कि आपका कितना खर्च होने वाला है, कौन से मटेरियल को कब कितना मंगवाना है। आपका billing का पार्ट हो गया, billing में भी आपको क्वांटिटी सर्वे करना ही पड़ेगा, आपको क्वांटिटी निकालना ही पड़ेगा, तभी आप बिल बना पाओगे, ठीक है। उसका मेजरमेंट वगैरह करना पड़ता है एज पर जो साइट होती है वो सब। उसके बाद आता है आपका बार बेंडिंग शेड्यूल, जिसमें हम लोग स्टील का वेस्टेज जो है वो कंट्रोल करते हैं। फिर लेबर प्रोडक्टिविटी, ये बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि जब आप planning करोगे ना कि कल हमें एक काम करवाना है, उसके लिए आपको लेबर की प्रोडक्टिविटी पता होनी चाहिए। एक क्यूबिक मीटर मुझे ब्रिकवर्क करवाना है तो कितने लेबर लगने वाले हैं, एक्सकवेशन करवाना है कितने लेबर लगेंगे, ये सब आपको पता होना होगा तो ही जाके आप लेबर को प्रॉपर वहां पे लगा पाओगे। ये नहीं कि अगर आपको नॉलेज ही नहीं है, आप कम लेबर दे दिए काम ही पूरा नहीं हुआ, हो सकता है या आप ज्यादा लगा दिए तो आपका लॉस हो जाएगा। फिर यूनिट कन्वर्शन हो गया, आपको एक एक कदम कदम पे आपको वहां पे यूनिट कन्वर्शन करने पड़ेंगे साइट पे जब आप काम करोगे तो। उसके बाद प्लम्बिंग वर्क्स हो गए। प्लम्बिंग वर्क्स तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि मैं अपने करियर की बात करूं तो मैंने देखा है कि अगर कोई प्रोजेक्ट खड़ा हो रहा है ना, तो प्रोजेक्ट में सबसे ज्यादा जो फेलियर देखने को मिलता है वो होता है प्लम्बिंग वर्क में। लीकेज ही एक ऐसा चीज है जो आप सिविल इंजीनियरिंग में अगर उस लीकेज को कंट्रोल कर लिए तो वो प्रोजेक्ट सक्सेस हो जाता है, पानी को रोक लिए तो वो जो प्रोजेक्ट है वो सक्सेस हो जाता है। तो प्लम्बिंग जो चीज है ना वो बहुत बड़ी पार्ट है और बहुत वास्ट फील्ड में ये फैला हुआ है, तो इसका भी नॉलेज आपके पास अच्छा खासा होना चाहिए। फिर बी ओ क्यू हो गया, बिल ऑफ क्वांटिटीज। इसके बाद S O R, schedule of rate, जहां से हम लोग रेट लेके एनालिसिस करते हैं ताकि जब हम लोग क्लाइंट को रेट सबमिट करें तो हम लोग प्रॉपर तरीके से दे सके, ये नहीं कि कम दे दिए तो हम लोग लॉस में चले जाएंगे। तो शेड्यूल ऑफ रेट का भी नॉलेज आपको होना चाहिए, किस तरीके से रेट एक्सट्रैक्ट करते हैं वो सब भी आपको पता होना चाहिए। और उसके बाद कंस्ट्रक्शन का जो प्रोसीजर है वो सीक्वेंस वाइज आपको पता होना चाहिए, ये नहीं कि जो काम पहले करवाना था वो बाद में करवा रहे हो, जो बाद में करवाना था वो पहले करवा रहे हो, इससे आपका ही लॉस होगा, तोड़ना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा। तो सीक्वेंस भी आपको कंस्ट्रक्शन का पता होना चाहिए। तो ये सारे कोर्स कंटेंट थे और ये सारे कोर्स कंटेंट जो है ये आप स्किल अप एकेडमी के ऑफिशियल ऐप पे आप सीख सकते हो two thousand one hundred forty three rupees में, और इसमें आपका जी एस टी भी इंक्लूड है। इसके ऊपर एक्स्ट्रा आपको कुछ भी पे नहीं करना है। आपको इस कोर्स में एनरोल करने के लिए स्किल अप एकेडमी का ऑफिशियल ऐप जो कि प्ले स्टोर पे उपलब्ध है, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो, साइन अप कर लेना और उसके बाद आपको ये बैनर दिख जाएगा, वहां से जाके इस बैनर को देखकर आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हो खुद को इस कोर्स के लिए। तो चलिए अब इस कोर्स के कुछ बेनिफिट्स हैं वो सबको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे इस कोर्स का जो वैलिडेशन है वो आपको लाइफ टाइम मिल जाएगा और लाइफ टाइम में आप जितनी बार चाहो उतनी बार यहाँ के वीडियो को आप देख के रिकॉल कर सकते हो और सीख सकते हो। उसके बाद आपको एक ऐसे ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा जहां पे प्रोफेशनल्स रहेंगे। आपको कोई भी क्वेरी होती है आपके काम से रिलेटेड, जो साइट पे काम करते हो वहां से रिलेटेड, तो आप उस ग्रुप में पूछ के अपने क्वेरी को रिजॉल्व कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे ये सारे कोर्स का एक्सेस आपके पीसी, आपके कंप्यूटर पे, आपके लैपटॉप पे आपको मिल जाएगा, ताकि आप एक वाइड स्क्रीन पे इसको देख के अच्छे तरीके से यहाँ पे सीख पाओ। फोन पे तो कर ही सकते हो आप, साथ में अपने लैपटॉप पीसी पर भी इसका एक्सेस ले सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे इस सारे कोर्स के वीडियोस आपको ऑफलाइन भी अवेलेबल मिल जाएंगे, जिससे आपके पास अगर नेट नहीं है तो उस वक्त भी आप इसको यूज कर सकते हो। यहाँ पे रेगुलर डाउट सेशन होते रहते हैं जिसमें आप अपने डाउट को यहाँ पे क्लैरिफाई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रैक्टिस के लिए सारे मटेरियल्स भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और फिर आपको यहाँ पे सक्सेसफुली जब आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो आपको यहाँ पे I S O certified certificate भी मिलेगा। और सबसे बड़ी बात कि ये जो I S O certified है ये वैलिड है कि नहीं, ये आपकी कंपनी, जिस कंपनी में आप अप्लाई कर रहे हो वो कंपनी इसको ऑनलाइन चेक कर सकती है कि ये वैलिड है कि नहीं। तो ये ऑफर दो दिन के लिए ही है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप स्किल अप एकेडमी के ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहां से इस कोर्स के लिए आप खुद को एनरोल कर सकते हो। कुछ भी डाउट है, कुछ भी क्वेरी है तो आप यहाँ पे नंबर देख पा रहे हो, इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हो एनी टाइम। कुछ भी क्वेरी है तो एक बार बात जरूर कर लेना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही है। जय हिंद।